Namaskar dosto, स्वागत है आप सभी का हमारे youtube channel में। दोस्तों आज के इस video में आपको बताऊंगा कि यदि आप अपने फ़ोन में call recording ऑन किए हुए रहते हैं और call recording हो जाने के बाद आप उसे ढूंढते हैं कि वो रिकॉर्डिंग हमारा कहाँ पे है, किस फोल्डर में है, और आप उसे ढूंढ के delete करना चाहते हैं, तो आज की इस video में आपको यही बताऊंगा कि call recording को delete kaise karen. दोस्तों call recording को delete करने से पहले आपको ये जानना होगा कि वो call recording हमारे फ़ोन में होती कहाँ पे है। तो आपको दो तरीके बताऊंगा कि आपके फ़ोन में कहाँ पे वो रिकॉर्डिंग save hoti hai. दोस्तों अगर आपका फ़ोन MI का है तो ओपन करते हैं यहाँ से फाइल मैनेजर को, और फाइल मैनेजर ओपन हो जाने के बाद यहाँ से हम आते हैं अपने फोल्डर में। यहाँ पे हम अपने फोल्डर को ओपन करते हैं और स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आते हैं तो MI के फ़ोन में एक फोल्डर बना होता है MIUI का। यहाँ पे लिखा हुआ है MIUI, तो आप इसे ओपन कीजिएगा। और MIUI open हो जाने के बाद यहाँ पे आपको जाना होगा साउंड रिकॉर्डर में। साउंड रिकॉर्डर में एक फोल्डर बना हुआ होता है call recording का। यहाँ पे लिखा हुआ है call R E C call recording. यहाँ पे आप इसे ओपन कीजिएगा और यहाँ से आपकी सारी फ़ोन की call recording आ जाती है। आप इसे delete करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप टिक कीजिएगा, यहाँ पे आप इसे टिक कीजिएगा और इसके बाद यहाँ से आप delete वाला ऑप्शन क्लिक करके यहाँ पे delete कर दीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपके फ़ोन की सारी रिकॉर्डिंग delete हो जाए तो यहाँ पे आपको टिक करना होगा एक रिकॉर्डिंग पे, और इसके बाद यहाँ पे आपको ऊपर में एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आपको टिक करना होगा और इसके बाद यहाँ से आप delete पे क्लिक करेंगे तो आपकी फ़ोन की सारी रिकॉर्डिंग delete हो जाएगी। दोस्तों ये तो रहा MI का फ़ोन का फोल्डर का रिकॉर्डिंग। अगर आपके फ़ोन MI का नहीं है तो फिर ये रिकॉर्डिंग आपकी किसी और फोल्डर में save हो सकती है। तो उसे खोजने के लिए आपको मैं एक आसान तरीका बता रहा हूँ। यहाँ से आपको सीधे कट कर देना होगा और आपके फ़ोन में एक टूल नाम का इस तरह का ऐप्स ज़रूर होता होगा जिसमें काफ़ी ऐप्स होते होंगे। तो यहाँ पे आप इसे ओपन करना है, यहाँ पे आप इसे ओपन कीजिएगा। टूल वाला ऐप्स ओपन हो जाने के बाद यहाँ पे आपको ढूंढना होगा एक ऑप्शन रिकॉर्डर का। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक ऑप्शन है रिकॉर्डर का, आप इसे ओपन कीजिएगा रिकॉर्डर को। रिकॉर्डर को ओपन कर देने के बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा इस तीन लाइन पे। यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे तीन लाइन बना हुआ है तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे आप जैसा कि देख रहे हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है रिकॉर्डेड कॉल। यहाँ पे रिकॉर्डेड कॉल 1131 है, तो यहाँ से हम इसे ओपन करते हैं और यहाँ से आपकी फिर फ़ोन की सारी रिकॉर्डिंग आ जाती है। तो दोस्तों यहाँ पे इसे delete करने के लिए यहाँ पे इस पे लॉन्ग प्रेस कीजिएगा। यहाँ पे इस तरह से आपको लॉन्ग प्रेस करना होगा और आपको यहाँ से डिलीट वाला ऑप्शन मिल जाता है। तो आपको इसे डिलीट करने के लिए यहाँ पे क्लिक करना होगा और इसके बाद आप ओके पे क्लिक कर दीजिएगा तो दोस्तों ये डिलीट हो जाता है। लेकिन दोस्तों एक आपको बात बताना चाहता हूँ दोस्तों, यहाँ से अगर आप अपनी कॉल को डिलीट करते हैं तो ये आपकी कॉल परमानेंटली डिलीट नहीं होती है। दोस्तों ये रिकॉर्डिंग आपकी रिसाइकल बिन में जाके सेव हो जाती है। तो वो रिसाइकल बिन कहाँ होता है मैं आपको बता दे रहा हूँ। यहाँ से आपको आ जाना होगा बैक और एक बार और आ जाना होगा बैक और इसी ऐप में रहते हुए, रिकॉर्डिंग वाला ऐप में रहते हुए यहाँ पे आपको जाना होगा सेटिंग में। सेटिंग में आ जाने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है रिसेंटली डिलीट आइटम। यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है रिसेंटली डिलीट आइटम्स। यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे जैसे देखिए अभी अभी मैं चार कॉल डिलीट किया हूँ तो ये चारों कॉल आके मेरा रिसाइकल बिन में सेव हो जाती है। दोस्तों यहाँ पे ऑटो 30 दिन के बाद ये डिलीट हो जाती है। अगर आप यहाँ से इसे 30 दिन के अंदर डिलीट नहीं करते हैं तो ये 30 दिन के बाद खुद ब खुद डिलीट हो जाता है। तो यहाँ पे आप इसे डिलीट करने के लिए यहाँ पे आपको लॉन्ग प्रेस करना होगा और इसी तरह आपको यहाँ पे, और अगर आप सभी को डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पे टिक कीजिएगा और इसके बाद आपको क्लिक करना होगा डिलीट और यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देने से फिर यहाँ से आपकी रिकॉर्डिंग परमानेंटली डिलीट हो जाती है। दोस्तों अगर इस वीडियो से आपकी थोड़ी सी भी हेल्प हुई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा अपने दोस्तों में whatsapp facebook group में, और ऐसे ही सिंपल सिंपल वीडियो में अपने चैनल पर लेके आते रहता हूं, तो आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। बाय।